चलिए बच्चों, अब आगे की स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं। अभी जो है भोली के अंदर पॉजिटिविटी आई है, उसकी टीचर ने जो है उसको कहा था कि तुम जो है बहुत जल्दी जो है धीरे धीरे जो है पढ़ना लिखना सीख जाओगी, एक महीने में तुम ये बुक सीख जाओगी, उसके बाद मैं तुम्हें और बड़ी बुक दूँगी, फिर और बड़ी बुक दूँगी, और एक दिन ऐसा आएगा कि तुम गाँव में सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी हो जाओगी। तो भोली जो है बड़ी खुश है। Then no one will ever be able to laugh at you, फिर उसके बाद कोई भी ऐसा नहीं होगा जो तुम पर हंस सके। People will listen to you with respect and you will be able to speak without the slightest tremor. और वो कहती है फिर लोग जो है तुम्हारी हर बात को जो है बहुत इज्जत के साथ, बहुत मान सम्मान के साथ में सुनेंगे, और तुम फिर जो है ना बिल्कुल भी ज़रा सी भी हकलाहट के बिना बात कर पाओगी, तुम बिना हकलाए जो है बात कर पाओगी। अंडरस्टैंड, समझ गई। Now go home and come back early tomorrow morning. और अब घर जाओ और कल को सवेरे जल्दी स्कूल आना। Bholi felt as if suddenly all the bells in the village temple were ringing. Bholi को अचानक से ऐसा महसूस महसूस हुआ कि गाँव में जो जितने भी मंदिर है गाँव के, उन सबकी जो घंटियाँ हैं वो बज रही हैं। And the trees in the front of the school house had blossomed into big red flowers. और जो जो पेड़ हैं उसके घर के और स्कूल के बाहर, वो सब जो है उन पेड़ों पर बड़े बड़े जो है लाल रंग के फूल खिल रहे हैं। Her heart was throbbing with a new hope and a new life. और उसका दिल जो है उस वो एक नई आशा, एक नई उम्मीद, एक नए जीवन की खुशी से जो है धड़कने लगा था। दस the years passed, और इस तरीके से जो है वर्ष बीत गए, कई वर्ष बीत गए। The village became a small town. और अब वो गाँव जो है कि स्मॉल जो है छोटा सा जो है कस्बा है उसमें बदल गया। The little primary school became a high school. और जो वो छोटा सा प्राइमरी स्कूल था वो एक हाई स्कूल बन गया। There were now a cinema under a tin shed and a cotton ginning machine. अब उनके गाँव में एक सिनेमा था टीन शेड के नीचे और एक कॉटन की गिनिंग मिल भी थी। कॉटन की गिनिंग मिल क्या होती है? रुई को धुनने वाली जो मिल होती है वो थी उनके गाँव में। The mail train began to stop at their railway station. और जो मेल वाली जो ट्रेन थी वो उनके जो है मेल वाली ट्रेन कौन सी होती है? जो डाक गाड़ी जिसे बोलते हैं, जिसमें सारे डाक चिट्ठी पत्री वगैरह लेटर्स वगैरह सब कुछ आते हैं, वो उनके रेलवे स्टेशन पर रुकने लगी थी। One night after dinner Ramlal said to his wife, then shall I accept Bishambar's proposal. एक रात खाने के बाद, रात के खाने के बाद रामलाल अपनी पत्नी से कहता है तो क्या मैं जो है बिशंबर का जो ऑफर है उसको एक्सेप्ट कर लूँ? Yes certainly, his wife said. उसकी पत्नी ने कहा हाँ हाँ बिल्कुल। Bholi will be lucky to get such a well to do bridegroom. वो कहती है भोली बड़ी भाग्यशाली होगी जो उसको इतना जो है वेल टू do, इतना अच्छा खासा जो है, इतना धन संपन्न जो पति मिलेगा, वर मिलेगा अपने लिए। A big shop, a house of his own and I hear several thousand in the bank.
एक बड़ी सी दुकान, अपना खुद का मकान, और मैंने सुना है कई हज़ारों रुपए उसके बैंक में भी है। Moreover he is not asking for any dowry और सबसे बड़ी बात तो है वो किसी प्रकार के दहेज की मांग नहीं कर रहा है। That's right but he is not so young क्या वो उसका, उसके भोली के पापा कहते हैं कि वो तो ठीक है, लेकिन वो इतना जो है यंग नहीं है। You know almost the same age as I am और तुम जानती हो वो उतनी ही उम्र का है जितना कि मैं हूँ। एंड ही ऑल्सो लिम्स और साथ साथ में जो है वो लिम्प करता है। लिम्प का मतलब होता है बच्चों लंगड़ाता भी है। Moreover the children from his first wife are quite grown up और तो और वो कहता है इसके अलावा उसकी जो फ़र्स्ट वाइफ है, उसके बच्चे जो हैं वो काफ़ी बड़े हो चुके हैं। So what does it matter his wife replied उसकी पत्नी कहती है तो इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है? क्या हो गया? फोर्टी फाइव और fifty it is no great age for a man वो कहती है, पैंतालीस या पचास, ये कोई ज़्यादा उम्र नहीं है एक आदमी की। देखो भैया कैसी माँ है, किस तरीके की बात कर रही है वो, है ना? We are lucky that he is from another village and does not know about her pock marks and her lack of sense. हम तो बहुत भाग्यशाली हैं कि वो आदमी दूसरे गाँव का है और उसको जो है हमारी बेटी के जो शरीर पर पॉक मार्क्स हैं, जो उसके चेचक के जो दाग हैं, निशान है, उनके बारे में नहीं पता है और उसे ये नहीं पता कि उसमें बुद्धि की, उसमें दिमाग की कमी है। If we don't accept this proposal she may remain unmarried all her life. अगर हमने ये प्रस्ताव नहीं स्वीकार करा तो ऐसा हो सकता है कि वो सारी ज़िंदगी कंवारी रह जाए। Yes but I wonder what Bholi will say. वो कहता हाँ ये बात तो सही है, लेकिन मुझे इस चीज़ का आश्चर्य है कि मेरी बेटी क्या कहेगी, मेरी भोली क्या कहेगी। What will that witless one say, she is like a dumb cow. वो कहती है वो बुद्धिहीन क्या कहेगी, वो तो मूर्ख है, वो क्या कहेगी, वो तो बिल्कुल ऐसे जैसे कि गूँगी गाय। Maybe you are right muttered Ramlal. और रामलाल जो है ना वो फिर धीरे से बोलता है, हल्के से बोलता है, शायद तुम ठीक कह रही हो। देखो कैसे मम्मा पापा हैं। In the other corner of the courtyard Bholi lay awake on her cot listening to her parents whispered conversation. अब आँगन के दूसरे कॉर्नर में भोली जो है वो अपनी कॉट पर, अपनी खाट पर जो है लेटी हुई है और वो सो नहीं रही है, वो जाग रही है। वो अपने माता पिता की जो बातें हैं, वो जो धीरे धीरे माता पिता जो है बातचीत कर रहे हैं उसको सुन रही है। Bishambar Nath was well to do grocer. Bishambar Nath कौन है? एक बहुत अच्छा खासा जो है, एक अच्छा धनी जो है ग्रॉसर है, परचून की दुकान का मालिक है। ही परचून की दुकान क्या होता है, होती है बच्चों, जहाँ पर घर का रसोई का सामान मिलता है, आटा, चावल, चीनी, तेल, ये सब चीज़ें मिलती हैं, साबुन, सरफ, ये सब कुछ मिलता है। He came with a big party of friends and relations with him for the wedding. और वो जो है अपने दोस्तों की बड़ी सी टोली के साथ में और रिलेटिव्स की बड़ी सी टोली के साथ में शादी के लिए आता है। Brass band playing a popular tune from an Indian film headed the procession. और एक ब्रास का जो बैंड है वो आता है और उसके साथ और वो जो बैंड है वो कौन सी ट्यून बजा रहा है? एक ट्यून बजा रहा है जो कि बहुत ही फ़ेमस इंडियन फ़िल्म का है, ठीक है ना? यानी कि बाजे गाजे के साथ जो है दूल्हे मियाँ पहुँच गए हैं भोली के गाँव में। अब देखो जी आगे क्या होता है, वो तो अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शादी के लिए बड़ी सी बारात लेके आ गया। बारात के आगे आगे बैंड चल रहा है जिसमें जो है इंडियन फ़िल्म का एक फ़ेमस सॉन्ग जो है वो प्ले हो रहा है। With the bridegroom riding a decorated horse, और साथ में जो है दूल्हे मियाँ जो है वो एक बहुत ही सुंदर सजे हुए सुसज्जित से घोड़े पर सवार है। Ramlal was overjoyed to see such pomp and splendour, और रामलाल जो है ना वो इतनी शान शौकत देख करके ना बड़ा खुश हो गया, उसकी छाती और चौड़ी सी हो गई। He had never dreamt that his fourth daughter would have such a grand wedding. उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उसकी जो चौथे नंबर की बेटी है उसकी इतनी बड़ी शादी होगी। Bholi's elder sisters who had come for the occasion were envious of her luck. और भोली की बड़ी बहनें जो इस अवसर पर अपनी बहन की शादी पर आई थी वे बेवकूफ़ थी सारी की सारी, जो भोली के भाग्य से जल रही थी। उन्हें भोली से जो है चिड़न हो रही थी कि देखो कितनी अच्छी बारात आ रही है, कितने बाजे गाजे के साथ आ रहा है, कितना अच्छे शान शौकत है, वाह भाई वाह, भोली तो बहुत लकी है। When the auspicious moment came, the priest said, bring the bride. और जब वो पावन घड़ी आई, शुभ मुहूर्त आया, तो पुजारी जी ने, पंडित जी ने कहा दुल्हन को बुला लीजिए। Bholi clad in a red silken bridal dress. अब क्या होता है, भोली जिसने के एक रेड कलर की सिल्क की जो है दुल्हन की ड्रेस पहनी हुई थी, दुल्हन क्या पहनती है, लहंगा पहनती है, was led to the bride's place near the sacred fire. और वो पवित्र अग्नि के नज़दीक बने हुए जो दूल्हे की जो वहाँ पे जगह थी वो उसे वहाँ पर लेकर के आया जाता, दुल्हन की जो जगह थी वहाँ पर उसे लेकर के आया जाता है। बच्चों शादी में अग्नि के चौतरफा फेरे होते हैं दूल्हा दुल्हन के, तो वहाँ एक प्लेस डिसाइड करी जाती है, एक प्लेस दुल्हन के बैठने की होती है, एक दूल्हे की होती है, तो वहाँ अग्नि के पास उसकी दुल्हन की प्लेस पर उसको भोली को लेकर के आया जाता है। Garland the bride, one of his friends prompted Bishambar Nath. अब बिशंबर नाथ के एक दोस्त ने कहा दुल्हन को जो है माला पहना दो भाई। The bridegroom lifted the garland of yellow marigolds. और दूल्हे मियाँ जी ने जो है क्या करा, पीले गेंदे के फूलों की माला को उठाया। A woman slipped back the silken veil from the bride's face. तभी एक औरत ने क्या करा, दुल्हन के चेहरे से वो जो उसका जो रेशम का जो उसका सिल्क का घूंघट था उसको पीछे सरका दिया। Bishambar took a quick glance. Bishambar ने जो है ना बड़ी तेजी से जो है उस पर लड़की पर नजर डाली, दुल्हन का चेहरा देखा। The garland remained Paused in his hands और माला जो है उसके हाथों में अटकी रह गई, यानी कि लड़की का चेहरा देखने के बाद जो है उसमें हिम्मत नहीं हुई कि वो उस, उसको जो है वो माला पहना दे दुल्हन। अब आगे क्या होता है? The bride slowly pulled down the veil over her face और दुल्हन ने जो है धीरे से जो है अपना घूंघट वापस अपने चेहरे पर खींच लिया। Have you seen her said Bishambar to the friend next to him अब बिशंबर जो उसके बराबर में एक दोस्त उसका खड़ा था, उससे कहता है, क्या तुमने उसको देखा? She has pock mark on her face उसके तो चेहरे पर चेचक के बहुत सारे दाग हैं। So what you are not young either तो उसका दोस्त कहता है, अरे तो क्या हो गया? तू कौन सा जवान है? तू भी तो पैंतालीस पचास साल का बुढ़ा है, तुझे शर्म तो नहीं आ रही होगी? Maybe but if I am to marry her her father must give me five thousand rupees वो कहता है हाँ हाँ ठीक है, हो सकता है ऐसा जो तू कह रहा है, लेकिन अगर उसके पिताजी को अपनी बिटिया की मुझसे शादी करनी है तो उसके पिताजी को जो है मुझे पाँच हज़ार रुपये देने होंगे। Ramlal went and placed his turban his honour at Bishambar's feet Ramlal जो है वो क्या करता है? वो उसके पास जाता है और अपनी पगड़ी पगड़ी क्या होती है बच्चों हमारे हिंदू समाज में? हमारी इज़्ज़त होती है, हमारा मान होती है। अपनी पगड़ी को बिशंबर के पैरों में रख देता है। Do not humiliate me so और क्या कहता है? मेरी ऐसी जो है बेइज्जती मत करो, मेरा ऐसा अपमान मत करो। टेक टू थाउज़ेंड रुपीज़ दो हज़ार रुपये ले लो। नो फाइव थाउज़ेंड और we go back keep your daughter वो कहता है, नहीं, पूरे पाँच हज़ार नहीं तो हम जा रहे हैं, अपनी बेटी को अपने पास ही रखो। Be a little considerate please if you go back I can never show my face in the village और वो कहता है कि जी थोड़ा तो सोच विचार करो, थोड़ा तो सोचो, अगर आप चले गए तो मैं पूरे गाँव में मुँह दिखाने के लायक नहीं रहूँगा। Then out with five thousand तो फिर वो क्या कहता है? तो पाँच हज़ार निकाल लो ना। Tears streaming down his face Ramlal went in आँसू जो है उसके चेहरे पर बह, पर जो है बहे जा रहे थे, उसकी आँखों से अश्रुओं की जो नदियाँ बह रही थी और रामलाल घर में जाता है open the safe and counted out the notes उसने अपनी सेफ खोली, अपनी तिजोरी खोली, अलमारी की तिजोरी खोली और उसने जो है नोट गिनने शुरू कर दिए। He placed the bundle at the bridegroom's feet और उसने वो जो नोटों की गड्डी थी, वो दूल्हे के पैरों में रख दी। On Bishambar's greedy face appeared a triumph triumphant smile और बिशंबर के लालची चेहरे पर जो है जीत की मुस्कुराहट दिखाई देने लगी। He had gambled and won उसने जो है एक जुआ खेला था और वो जीत गया। Give me the garland he announced और उसने कहा, लाओ मुझे माला दे दो। Once again the veil was slipped back from the bride face अब एक बार फिर से जो है वो घूंघट जो है उस दुल्हन के चेहरे से हटाया गया। But this time her eyes were not downcast लेकिन इस बार जो है उसकी आँखें जो है, उसकी नज़रें जो है वो नीचे नहीं देख रही थी।
She was looking up, वो ऊपर देख रही थी, looking straight at her prospective husband, और वो सीधा जो है ना अपने होने वाले पति की तरफ देख रही थी। And in her eyes there was neither anger nor hate, only cold contempt. और उसकी आंखों में ना तो गुस्सा था ना नफरत थी, सिर्फ और सिर्फ जो है तिरस्कार की भावना थी। Bishambar raised the garland to place it round the bride's neck. Bishambar ने जो है माला को ऊपर किया उसे दुल्हन को पहनाने के लिए। But before he could do so Bholi had struck out like a streak of lightning and the garland was flung into the fire. लेकिन इससे पहले कि वो ये कर पाता, उसको जो है माला पहना पाता, भोली का हाथ जो है वो बिजली की चमक के जैसा जो है तेजी से उठा। भोली ने अपना हाथ उठाया और उसने उस माला को जो है, जब म-, भोली ने वो माला उसे पहनाई जा रही थी, ज-, पहनाने वाला था वो दूल्हा उसका बिशंबरनाथ, भोली ने अपने हाथ ऊपर करे और वो जो माला है वो अग्नि में जा गिरी। She got up and threw away the veil. और फिर जो है वो भी जो है ना एकदम खड़ी हो गई सीधी होकर के, और उसने भी जो है अपना घूंघट उतार के फेंक दिया। ठीक है ना, वो खड़ी हो गई और उसने अपना घूंघट जो है फेंक दिया। पिताजी said Bholi in a clear loud voice, and her father, mother, sisters, brother, relations and neighbours were startled to hear her speak without even the slightest stammer. उसने पिताजी कहा, बड़ी क्लियर और लाउड वॉइस में कहा, बहुत तेज और साफ आवाज में कहा, बिल्कुल शब्द स्पष्ट शब्दों में उसने जोरदार आवाज में कहा पिताजी। और उसके पापा, उसकी मम्मी, उसकी बहनें, उसके भाई, उसके सारे रिश्तेदार, सारे पड़ोसी वो हक्के बक्के रह गए, आश्चर्यचकित रह गए, उनका मुंह खुला का खुला रह गया कि भोली ने जो है बिना हकलाए, बिना स्टैमर करे इतनी स्पष्टता से शब्द कहा, पिताजी टेक बैक your money, पिताजी अपना पैसा वापस ले लीजिए, I am not going to marry this man, मैं इस आदमी से शादी नहीं करने वाली हूँ। रामलाल वॉज थंडरस्ट्रक। अब रामलाल जो है ना वो कैसा हो गया भाई, वो हक्का बक्का रह गया। The guest began to whisper, मेहमान जो है वो विस्पर करने लगे, यानी कि खुसर फुसर करने लगे। So shameless, so ugly and so shameless. वो कहते हैं बड़ी बेशरम है, जितनी बदसूरत है उतनी बेशरम है। Bholi are you crazy, shouted Ramlal. Ramlal जोर से चिल्लाया, भोली क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, पगला गई हो? You want to disgrace your family, क्या तुम जो है अपने परिवार का अपमान करना चाहती हो? Have some regard for our इज्जत, क्या तुम्हारे अंदर हमारी इज्जत का कोई भी ख्याल नहीं है? For the sake of your इज्जत सेड भोली। भोली कहती है तुम्हारी इज्जत की खातिर ही पिताजी, आपकी इज्जत की खातिर ही। I was willing to marry this lame old man, मैं जो तुम्हारी इज्जत के खातिर इस बूढ़े लंगड़े आदमी से शादी करने के लिए तैयार हो गई थी पिताजी। But I will not have such such a mean, greedy and contempt Coward as my husband लेकिन मैं इतने नीच, लालची और इतने घृणित कायर आदमी को जो है अपने पति के रूप में स्वीकार नहीं कर सकती हूँ। I won't I won't I won't मैं नहीं करूँगी नहीं करूँगी और नहीं करूँगी। What a shameless girl we all thought she was a harmless dumb cow कितनी बेशरम लड़की है। हाँ लोग कह रहे हैं, हमने तो सोचा था कि सीधी सादी सी गूँगी गाय है। Bholi turn violently on the old woman और भोली जो है ना, गुस्से में भरी हुई जो है, उस बूढ़ी औरत की तरफ़ मुड़ती है और क्या बोलती है? Yes aunty you are right हाँ आंटी, तुम ठीक कह रही हो। You all thought I was a dumb driven cow तुम सबने सोचा था कि मैं क्या हूँ? मैं तो एक गूँगी गाय हूँ जिसे कोई भी कहीं ही हाँक सके। कोई भी मुझे कहीं भी हाँक सकता है। That's why you wanted to hand me over to this heartless creature और इसी कारण से जो है तुम लोग मुझे इस ऐसे निर्दयी प्राणी के हवाले करना चाहते थे। But now the dumb cow the stammering fool is speaking लेकिन अब जो गूँगी गाय है ना, ये हकली मूरख है, ये बोल रही है aunty ji do you want to hear more क्या तुम और कुछ सुनना चाहती हो? Bishambarnath the grocer started to go back with his party Bishambarnath जो था, जो वो बनिया था ग्रोसर था, वो अपनी पार्टी के साथ में, अपनी बारात के साथ में वापस जाने लगा। The confused bandsman thought this waste end of the ceremony and struck up a closing song अब वो बेचारे जो कंफ्यूज हुए हुए जो बाजे वाले थे ना, उन्होंने क्या सोचा कि शादी का समाचा समापन हो रहा है, शादी पूरी हो गई और उन्होंने जो है समा, समापन गीत जो है वो बजाना शुरू कर दिया। जो शादी के एंड में गाना बजता है वो उन्होंने प्ले करना शुरू कर दिया। Ramlal stood rooted to the ground his head bowed low with the weight of grief and shame और रामलाल जो है वो ऐसे खड़ा था जैसे वो खड़े के खड़ा जो है ज़मीन में गड़ गया हो। उसका सिर जो है वो दुख से और शर्म के बोझ से जो है नीचे झुका जा रहा था। उसको अपनी गलती पर जो है बहुत ज़्यादा पछतावा, बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। The flames of sacred fire showed slowly died down. Everyone was gone. और वो जो वहाँ पर जो पवित्र अग्नि जल रही थी, उसकी जो ज्वाला थी वो धीरे धीरे करके बुझ रही थी और हर कोई वहाँ से चला गया था। Ramlal turn to Bholi and said और रामलाल जो है भोली की तरफ़ पलटा और उसने क्या कहा? बट what about you लेकिन अब तुम्हारा क्या होगा? No one will ever marry you now और अब तो कोई भी तुमसे शादी नहीं करेगा मेरे बच्चे। What shall we do with you और अब हम तुम्हारा क्या करेंगे? And Sulekha said in a voice that was calm and steady और फिर सुलेखा जो वो भोली है, वो बहुत ही क्या है, शांत और बहुत ही दृढ़ आवाज़ के साथ कहती है डोंट you worry पिताजी। पिताजी आप चिंता ना करें।
In your old age I will serve you and mother आपके बुढ़ापे में मैं आपकी और माँ की सेवा करूँगी। And I will teach in the same school where I learn so much और मैं उसी स्कूल में पढ़ाऊँगी जहाँ पर मैंने इतना कुछ सीखा है। Isn't it that right ma'am और फिर वो कहती है अपनी मैडम से पूछती है, क्या क्या मैं ठीक कह रही हूँ madam? The teacher had all along stood in a corner watching the drama और टीचर जो है कोने में खड़ी हुई सारा का सारा जो ड्रामा हो रहा था क्रिएट उसे देख रही थी। Yes Bholi of course she replied और वो कहती है हाँ बिल्कुल भोली। वो उसको उत्तर देती है teacher. And in her smiling eyes was the light of a deep satisfaction that an artist feels when he contemplating the completion of her of his masterpiece और उसकी जो मुस्कुराती हुई आँखें थी, उन आँखों में एक बहुत ज़्यादा गहरी संतुष्टि दिखाई दे रही थी, एक संतुष्ट होने की रोशनी दिखाई दे रही थी, जो कि एक कलाकार की आँखों में तब होती है जब वो अपना सबसे सबसे ब्यूटीफुल, अपना सबसे हायर लेवल का जो मास्टरपीस है वो तैयार करता है, अपने सबसे अच्छी कला, कलाकृति बना देता है और उसे बना करके, उसे देख करके जो एक आर्टिस्ट को खुशी होती है, प्रसन्नता होती है, वो खुशी प्रसन्नता जो है उस मैडम की आँखों में दिखाई दे रही थी। तो बच्चों, आपने देखा कि कैसे एक टीचर के एफर्ट्स ने जो है एक सीधी सादी सी, एक बावरी सी कम दिमाग की लड़की को जो है इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट बनाया, इतना स्ट्रांग बनाया कि उसने इतनी बड़ी परिस्थिति का सामना किया। आई होप आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया होगा। Thank you students, have a very good day.